विमान का और जैपूर से एहम खबर है उचली जैपूर एरपोर्ट की रैंक प्राइविटाइजेशन के बाद जैपूर एरपोर्ट की रैंक में सुधार हुआ है एरपोर्ट काउंसल इटरेशन के सर्वेक्षन में ये रैंक सुधरी है चौथी दिमाही में जैपूर एरपोर्ट की आई है 57 वी रैंक अक्ट्यूबर से दिसंबर 2021 में इससे लेकर सर्वेक्षन हुआ था जबकि जुलाइ से सितंबर के सर्वेक्षन में 94 रैंक थी या ती सुधाओं के 33 मान को क्या धार पर ये सर्वेक्षन किया जाता है और इसमे रैंक ऊपर आई है डानी समों की कारभार समानने के बाद दूसरी बड़ी उपलब्दी है इसे पहले वाइस ऑफ दी कस्टमर एवाट भी जैपूर एरपोर्ट को मिल चुका है तो प्राइविडाइजेशन के बाद ये दूसरी उपलब्दी है जैपूर एरपोर्ट की हला सब्सक्राइजेशन के बाद दिसम्मर तक यात्री बाहर में लगातार बड़ोलती देख रही थी और उसके मुताबिक यात्रियों के लिए बहतर सुगदाएं उपलब्द कराना ये बड़ी चुनोती थी जिस पर केड़ानी समों अब तक इसकति में खरा उतरा है और अक्त कर दो लिए जाती है और इसमें जो यात्री शुविदाए है उनको परका जाता आ है चाहे वो गयात्यों के पहुंचने के लिए टेक्शी की सुविदा हो पासिंग की सुविदा हो या फिर एकिंग गेट होता है वहां पर जो श्रक्षण इस्ताफ वे जाने वाली बात हो या फिर वेटिंग एरिया हो, खानपान की सुविधाय हों, वाहिपाय हों, इन सभी जो मानक होते हैं, इन पर जातियों से उनकी राय ली जाती है, और उस राय के आदार पर ये सर्विक्षन के परिणाम जारी होते हैं, और उसमें जब से अडानी समून ने चावाला है, उसम लाल भी एक अच्छी उपलवदी रही है, जी, चले शुक्रिया काशिराम आपका इस पूरी जानकारी के लिए है,